हेलो मेरे क्लास टेंथ के प्यारे बच्चों, Education Coaching के नए वीडियो लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मैं दुर्गा प्रसाद यादव आज की वीडियो में आपको पढ़ाने वाला हूँ एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस जो कि एमांडा लेसन से हैं। एमांडा जो कि एक पोएम है, तो एमांडा के ऊपर जो हमने एक वीडियो बनाया था जो कि उसका एम सी क्यूज था, और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे स्टैंजा बेस्ड क्वेश्चंस, जो कि आपके पेपर में एक पोयम, पोयम का एक स्टैंजा आएगा और इस, उस स्टैंजा से बेस्ड तीन चार क्वेश्चन जो आते हैं, तो हर एक स्टैंजा वाइज हम लोग एक एक स्टैंजा को पढ़ेंगे और उसके क्वेश्चंस को भी हम आपके सामने डिस्कस करेंगे। तो आपके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं without any waste of time. So let's begin. आपके सामने पहला स्टैंजा देखिए है ये। पहले इस स्टैंजा को हम लोग पढ़ेंगे, फिर उसके बाद आगे बात करेंगे। ओके, चलिए। Don't bite your nails Amanda, Amanda अपने नाखून को ना काटो। Don't hunch your shoulders Amanda, Amanda अपने कंधे को झुका कर ना रहो। Stop that slouching and sit up straight, झुकना बंद करो और सीधे बैठो एमांडा। ओके, ये थी स्टैंजा की हिंदी। अब देखते हैं इस पर हमें कितने क्वेश्चन मिल सकते हैं। इसके सामने देखिए पहला क्वेश्चन इसका है, is Amanda disturbed with her elders instructions. Correct, क्या एमांडा अपने बड़ों के निर्देशों से परेशान होती है? क्या एमांडा अपने बड़ों के निर्देशों से परेशान होती है? तो इसका आंसर है yes, Amanda is disturbed with her elders instructions. हाँ, एमांडा अपने बड़ों के निर्देशों से परेशान होती है। ये था question number first. Question number second कहता है, ध्यान से देखेंगे आप, according, according to the instructions Amanda should sit up. निर्देशों के अनुसार एमांडा को बैठना चाहिए। आंसर देखिए, इसका आंसर कहता है according to the instructions Amanda should sit up straight. निर्देशों के अनुसार एमांडा को सीधे बैठना चाहिए। कैसे? सीधे बैठना चाहिए, क्योंकि निर्देश में एमांडा को सीधे बैठने के लिए कहा गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। According to instructions what should Amanda not bite. निर्देशों, निर्देशों, निर्देशों के अनुसार एमांडा को क्या नहीं काटना चाहिए? आंसर देखिए, अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शंस, निर्देशों के अनुसार Amanda should not bite her nail. Amanda को अपने नाखून को नहीं काटना चाहिए। Okay, next one question number four.
The instruction to Amanda is not sit, निर्देश है कि अमांडा को नहीं बैठना चाहिए। इसका आंसर देखिए, the instruction to Amanda should not sit slouching by, निर्देश है कि अमांडा को सुस्ती से नहीं बैठना चाहिए। ओके, आपका पहला स्टैंजा खत्म होता हुआ। अब देखेंगे दूसरे स्टैंजा को हम लोग। दूसरा स्टैंजा ये आपका, आपके सामने। There is a languid emerald sea where sea where the sole inhabitant is me a mermaid drifting blissfully. Okay, correct, there is a languid emerald sea, वह एक हरे भरे समुद्र में होती, ठीक है, वह वहाँ पर आराम से इधर उधर घूमती, वह एक जलपरी की तरह उसमें प्रसन्नतापूर्वक रहती। चलिए, अगर आप इस लेसन की डिटेल में हिंदी पढ़ना चाहते हैं ना, हिंदी एक्सप्लेनेशन, तो आपको उसका वीडियो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर हम बस आपको शॉर्ट में बता रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें पूरा पूरा क्वेश्चन आंसर भी तो कवर करना है ना। चलिए देखते हैं इसका पहला क्वेश्चन क्या बनेगा। इस लेसन, इस पैसे, इस पैसेज का पहला क्वेश्चन आपके सामने, Amanda did not want freedom from her elders instructions, true false. करे कि एमांडा अपने बड़ों के निर्देशों के से आज़ादी नहीं चाहती थी, सत्य असत्य है, करे फॉल्स, गलत। Amanda wanted freedom from her elders instructions, सत्य असत्य है। अमांडा, अमांडा अपने बड़ों के निर्देशों से आज़ादी चाहती थी, मतलब ये सत्य, ये कथन क्या है, ये कथन असत्य है। ओके, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, What is the colour of sea, समुद्र का रंग कैसा है। इसका आंसर है the colour of the sea is emerald, समुद्र का रंग हरा है। कैसा है? हरा है। Question number third, question number third है who lives in the sea, समुद्र में कौन रहता है। इसका आंसर है mermaid lives in the sea, समुद्र में जलपरी रहती है। ओके, नेक्स्ट वन, अगला क्वेश्चन देखते हैं, four number question, the world, the word languid means, शांत शब्द का अर्थ है पीसफुल। क्या है? यह क्वेश्चन आपके लिए वेरी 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 इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है ना। The word languid means, शांत शब्द का अर्थ क्या है? पीसफुल, शांत शब्द का अर्थ शांत है। ओके, अब आपके सामने आ गया passage number third. Passage number third को आप पहले पढ़ेंगे, उसके बाद आगे। Did you finish your homework Amanda, Amanda क्या तुमने अपने गृह कार्य को पूरा कर लिया? Did you tidy your room Amanda, Amanda क्या तुमने अपने कमरे को साफ कर लिया? I thought I told you to clean your shoes, मैं सोचती हूँ मैंने तुमसे कहा था अपने जूते को भी साफ कर लेना। ओके, ये था आपका पैसेज। अब इसके ऊपर जो क्वेश्चन है उनको हम लोग चेक करेंगे।
पहला क्वेश्चन इसके ऊपर बन रहा है, did Amanda's parents ask her to clean her shoes? True false. क्या एमांडा के माता पिता उसे जूता साफ करने को कहते थे? यह कथन सत्य है कि असत्य है? क्योंकि ट्रू सत्य, हाँ सही है। Yes Amanda's parents asked her to clean her shoes. हाँ एमांडा के माता पिता उससे अपना जूता साफ करने के लिए। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपके सामने, does not like parental control Amanda her brother को उसके माता पिता का नियंत्रण नहीं पसंद था। किसको? एमांडा को। Amanda does not like parental control मतलब एमांडा को अपने माता पिता का नियंत्रण बिल्कुल भी पसंद नहीं था। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं अब। क्वेश्चन नंबर तीसरा आपके सामने यहाँ से, is Amanda asked to tidy her room? क्या अमांडा को उसका कमरा साफ करने के लिए कहा जाता है? यस, हाँ। इसका आंसर है यस, हाँ। Amanda asked to tidy her room. हाँ, एमांडा को उसका कमरा साफ करने के लिए कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर, समथिंग्स कभी कभार her parent ask to complete her work. कभी कभी उसके माता पिता उसे पूरा करने के लिए कहते हैं। क्या पूरा करने के लिए कहते हैं? इसका आंसर देखिए, इसका आंसर है यहाँ, देखिए यहाँ पर, sometimes her parent ask her to complete her work. कभी कभी उसके माता पिता उसे उसका गृह कार्य यानी कि होमवर्क पूरा करने के लिए कहते हैं। अब आपके सामने चौथा पैसेज यानी कि लास्ट पैसेज है ये आपका, कौन सा है? ये आपका लास्ट पैसेज है, ध्यान से आप देखेंगे। I am an orphan, अगर मैं एक अनाथ होती, रोमिंग the street, मैं गलियों में घूमती, I pattern soft dust with my hushed bare feet, मैं अपने नंगे पैरों से कोमल धूलों पर डिजाइन बनाती, पैटर्न यानी नमूने बनाती। The silence is golden, शांत रहना तो मूल्यवान है। The freedom is sweet, लेकिन जो आज़ादी है ना वो बहुत ही सुखद है। ओके, चलिए अब इस पैसेज के ऊपर हम लोग क्वेश्चन पे क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार। पहला क्वेश्चन यहाँ पर दागा गया है, what was Amanda's wish, Amanda की क्या इच्छा थी? इसका आंसर आपके सामने यहाँ पे आ गया दंदनाता हुआ, Amanda's wish was to be an orphan, Amanda की इच्छा थी कि वह अनाथ होती। चलिए question number second, Amanda imagines that she is roaming freely in the, in the कहाँ पर, गलियों में, इन the street. चलिए इसका आंसर है स्ट्रीट, क्या है? स्ट्रीट। क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है यहाँ का, ये तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन है according to Amanda the freedom is, Amanda के अनुसार आज़ादी क्या है? आंसर है according to Amanda the freedom is sweet. Amanda के अनुसार आज़ादी मीठी है। कैसी है? मीठी है। चलिए question number four, who is the poet of the poem? इस कविता का कवि कौन है? इसका आंसर है Robin, Robin Lean. Robin Lean is the poet of the poem. Okay, so ये आपका था ये एमांडा का वीडियो। एमांडा के ऊपर जो passage wise, passage based question थे उसको हमने आपको दिखाया, बताया। ठीक है, अब जो बात समझ में आई है, जो बात ना समझ में आई है, सारी बातें आप हमसे पूछेंगे। तो चलिए ठीक है, हम लोग मिलते हैं अगली वीडियो में।